सतिंदर परताप और आज किस वीडियो में हम देखेंगे class 12th की geography जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे English English नहीं देखेंगे हम देखेंगे geography ठीक है मेरा नाम है सतिंदर परताप और चलिए सुरू करते हम अपनी वीडियो आपके सामने एक चैप्टर है चैप्टर नमबर फाइव है जिसका नाम है भू संसाधन और किर्शी तो इससे रिलेटिट कौन से कोशन हमाले इंपोर्टेंट हो सकते हैं उसको पढ़ेंगे सबसे पहले हम क्या बढ़ते हैं थोड़ा सा समरी बढ़ लेते हैं समरी में देखो दोस्तों ध्यान से आपको देखना है कि किसी चेत्र में भू उपयोग यानि भूमी के उपयोग अधिकतर वहां की आर्थिक किरियाओं के प्रिकृति पर निर्भर करता है आपको पता होगा भूमी से ही आर्थिक क्रियाओं होती है जैसे कि पसूपालन यहीं होता है आपको पता होगा खेती यहीं होती है ठीक है तो यह भूमी जुड़ी होती है आपको पता है जो उपजाओ भूमी होगी उसकी वैल्यू ज्यादा होगी वहाँ पे जनसंख्या जाता रहेगी वो ज़्यादा उपजदेगी एक बंजर भूमी होगी उसकी जो value होगी वो कब होगी इस तरीके से आप ये सारी जाते जानते हैं आते हैं point number 2 पे यद भी समय के साथ क्या हुआ आर्थिक किरियाओं में बदलाव आता रहता है वो द्योग को ज़्यादा value दी जाने लगी हो सकता है कल को किसी और चीज को ज़्यादा value देनी लग जाएं लोग लेकिन जो भूमी है ठीक है भूमी है वो अन्य बहुत से संसाद उनों की अपेक्षा की भाती चेतरपल की दृष्टी से इस्थाई है यानि जो भूमी से रिलेटिड जो काम है वो वैसे के वैसे फिक्स है किर्शी भारते अर्थ व्यूस्ता के एक महतवून अंगै आपको पता होगा कि हमारा बहरत है वो एक किर्शी परधान देश है आप पहले से ही सुनते आईए यानि हमारे देश में किर्शी बहुत महतवून है इसके बाद है हमारे देश के लगबग 13% जनसंक्या हमारे देश की जो 53% जो जनसंक्या है वो किस पे निर्बर करती है वो किर्शी पर निर्बर करती है आगे हमारे पॉइंट कि हमारे देश के 57% पर तीसत भूबाग पर किर्शी की जाती है जो हमारे देश को 57% की जमीन है उ ठीक है किर्शी यानि उस पर किर्शी की जाती है जबकि विश्व में कुल भूमी में केवल बारा परसेंट भूग भाग पर किर्शी की जाती है अगर हम पूरी दुनिया अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें मानलो ये पूरा वर्ल्ड है तो पूरे वर्ल्ड के सिर्फ बार परसेंट पर क्या होता है खेती की जाती है क्योंकि ज्यादा तर जो आपको पता है अगर पूरी दुनिया की बात करें तो महासागरों से गिरा हुआ है कि बहुत सारा एरिया जो है हमारे दुनिया का वो तो महासागरों में ही चला जाता है ठीक है और इसके बाद देखो अगला पॉइंट भारत का एक बड़ा भूबाग किर्शी के अंतरगत होने के बावजूद यहां भूमी पर दबाओ जादा है और प्रतिविक्ति किर्शी भूमी का अनुपाद जो है वो 0.31 हेक्टेर है अब यहां से हमें दोस्तों याद क्या रखना है आप यही जान लो टाइम कम है और पढ़ना ज़्यादा है तो मैं आपको बता देता हूँ यहां से इंपोटन क्या है बस पहला पॉइंट देखना है कि जो हमारे यहां पर भूबाग है आर्थिक क्रियों के रूप में होता है दूसरी चीज क्या है कि जो क्रिशी है वो हमारे यहां की महतपून अर्थवस्ता का अंग है फिर क्या है 53% जनसंक्या क्रिशी पर निर्वर करती है और 57% भूबाग पर हमारे देश में 57 percent भूबाग पर किर्शी होती है और वर्ल्ड में कितने भूबाग पर होती है Only 12% और भारत में कितने भूबाग पर होती है 57% बस इसके अज़ाभा कुछ नहीं आगे आते है पिछले दसकों में कुछ दसकों में बदलती हुई भारती अर्थिविस्ता का प्रभाव भू उपयोग पे पढ़ा है कि हमारी जो अर्थिविस्ता बदल दे उसका प्रभाव पढ़ा है जमीन के उपयोग पे भू संसाधन को इसके सौमित्यों के आधार पर दो परकारों में हम रखते हैं एक तो होता है निजी और एक होता है साजा संपत्ती निजी जो होती है किसी की पर्षनल होती है साजा मतलब जिस पर एक से ज़्यादा का अधिकार होता है साजा संपत्ती संसाधन का उपयोग जैसे साजा संपत्ती आपने पढ़ा है ना उसमें 12th क्लास की पॉलिटिकल में इनका उपयोग जो हो मन्द है ग्रामीन भारत की संपन्नता या विपन्नता से क्योंकि भूमी जो है वो किर्शी के आदार है और भूमी ही लोग जिनके पास जमीन नहीं है वो ज्यादा तर क्या होता है गरीबी का शिकार हो जाते है और आपको ये भी पता हो का हमारे देश में विवित्ता से बर्पून है यानि कहीं पे उपजाओ भूमी है तो कहीं पे कम उपजाओ भूमी है कहीं पे कपास की खेती के लाइक भूमी है तो कहीं पे गेहों की खेती के लाइक भूमी है अलग-अलग तरह कि हमारे यहां पे जमीन भी है और हमारे यहां पे जलवाईू मे उसमें पिर वराइटिब आई जाते है कहीं पे चावल जादा होता है तो कहीं पे गेहूं जादा होता है इस तरीके से अब आते हैं आगे आजादी के बाद क्रिशी की तमाम समस्याओं का समाधान कर लिया गया हरित करांती उसका एक बड़ा कदम है हरित करांती क्या है आपको पता 1960 के दसक में देश में बहुत संकट आया था मौन्सून के या सफल था बहुत बड़ी समस्या देश में खाने पीने के अनाच की कमी हो गई थी तो ऐसे में सरकार ने हरित करांती का एक सफल प्रयास करा जिसमें क्या हुआ था गेहू अगेहरा की जो फसलें थी उसमें काफी जादा बड़ोतरी हुई थी और देश को काफी फाइदा हुआ था भारत की भूमी उपियोग समंदी प्रपत्र विवरन भूराजस्वत द्वारा तैयार किये जाते हैं निवल बोए गए छेतर में बड़ोतरी के लिए भूमी बचत आपको ये सब छोड़ना है आगया हो सिदा इसे भी छोड़ो कोशन पर आते है यहाँ पे देखो कुछ फैक्ट दे रखे है कि खाद्रानों के उत्वादन में भारत का वर्ल्ड में इस्थान जो है तीसरा ठीक है चीन यूएस से के बाद यानि चाइना उसके बाद यूएस से उसके बाद भारत विश्व के चावल उत्वादन में भारत का 22% है यानि विश्व में जो चावल उत्वादन किया जाता है चावल उगाया जाता है उसमें 22% जो है उसमें से 22% भारत के द्वारा उगाया जाता है सिचाई पर निर्भर रहने वाले चावल उत्पादिक छेत्र पंजाब, हर्याना, तमिल्नाडू, अंद्रपरदिस आपको पता होगा चावल एक ऐसी फसल है जिसमें पानी की ज़्यादा हुए शक्ता बढ़ती है रभी और खरीफ की मुख्य फसले है रभी, गेहू, खरीफ, चावल अब इसको याद रखने का तरीका कैसा है रभी, यहाँ पे दो अक्षर है रा और भी, तो जो गेहू है इसमें भी दो अक्षर है खरीफ, यहाँ पे तीन अक्षर है तो जो चावल है, यहाँ पे भी तीन अक्षर है तो बढ़ी गेहू और खरीफ चावल इस तरीके से थोड़ा याद करना connection विटा के अब आते हैं गेहू उत बादन में जो गेहू उत बादन में जो आगे हैं कौन से हैं, UP, पंजाब, हर्याणा, राजिस्तान किन फसलों के उत्पादन में, विश्म में, भारत, अगरुनी है यानि भारत कौन सी फसल दुनिया में, उगाने में, पहले इस्तान पे रहता है यानि की आगे रहता है तो बात आए, दाल की और चाए आपको पताओगा असम वगेरा जो है हमारे राज्ये हैं यहाँ पर चाय का उद्वादन होता है हरित करांती का अधार अच्छे बीज उर्वरक सिचाई यानि हरित करांती के टाइम पर सरकार ने क्या कर रहा था अच्छि क्वोलिट्य के बीच उपलब्द करवाये थे अच्छी उर्वरक उपलब्द कर वाये थे सिचाई की सुविधाई उपलब्द कर वाये था इससे क्या हो था कि पैदावार में बढ़ته होती लुए थी चावल का पर्मुकुत पादक राज्य है पश्यमंगाल मुंगफली गुजराथ जूट पश्यमंगाल अब आते हम अपने कोशन आंसर पर कोशन देखो इसमें पहला कोशन छोड़ना है इसमें ये लिखा है कि दक्षिन राज्यों तता पश्यमंगाल में एक क्रिशी वर्स में यानि एक वर्स में जो खेती का एक वर्स होता है एक क्रिशी वर्स में चावल की दो या तीन फसले बोई जाती है इसका main कारण क्या है तो यहाँ पे क्या कारण है एक तो जलवायू उपियुकत है दूसरा क्या है आद्र जलवायू यानि यहाँ पे नमी रहती है इसके बाद देखो हम खाली जो important main question है उसको पढ़ेंगे बागी question को क्या करेंगे skip कर देंगे छोड़ देंगे तीसरा question है कि दाल मिट्टी की प्राकिर्थिक उर्वरता को बढ़ाने में कैसे मददकार साबित होती है यानि जो डाले जो है वो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने में मददकार है ये फलीदार आपको पता होगा जो नाइट्रोजन योगी करन के द्वारा मिट्टी की प्राकृतिक उरवरता को बढ़ा दीती है तिक है यानि अगर दाल को उगाया जा रहा है तो उससे जो मिट्टी का उरवरता होती है वो बढ़ जाती है अमेरिकन का पास देश के किस भाग में उगाया जाता है तता वहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है तो भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में इसे नर्मा नाम से जाना जाता है अब बात ये थी कि अमेरिकन जो का पास है वो हमारे देश में कहां पे उगाया जाता है तो बात निर्मा से याद कर सकते हैं निर्मा निर्मा नर्मा ऐसे ध्यान लखना अगर आ ज़ये एक नमबर में तो ठीक रहेगा कोशन नमर फाइव है अल्प बेरोजगारी से क्या दात पर है बेरोजगारी तो आप जानते हो कि कोई ऐसा व्यक्ति जो काम तो करना चाता है पर उसे काम नहीं मिल पा रहा है तो इसका वंदाब बेरोजगार है अल्प बेरोजगारी क्या होती है भारते किर्शी में विशेश कर आस सिंचित छेतरों में बड़े पैमाने पर अल्प बेरोजगारी पाई जाती है यानि कि फसल रितू में वर्स भर रोजगार उपलब्द नहीं होता क्योंकि क्रिशी कारें में लगातार गहन शरम वाले नहीं है कि खेती के काम में हमेशा एक जैसी मेंनत नहीं रखती है इसी को अलप बिरोजगारी कहते है यानि कि जो हमारी क्रिशी है उसमें विसेज कर आस इंची छेट्रों में जो आसिंची छेत्रों में बड़े पैमाने पर क्याए अल्प बेरोजगारी पाई जाती है क्योंकि यहाँ पे हमेशा खेती का काम एक जैसा नहीं रहता है वर्स बर इसलिए यहाँ पे क्या अल्प बेरोजगारी है यानि ना तो वो पूरी तरीके से रोजगार में है और ना ही वो एकदम बेरोजगार है यानि कि खेती भी करते हैं कुछ टाइम के लिए वो बेरोजगार जैसे हो जाते है सबसे अधिक और सबसे कम शर्ष्य गहनता वाला राज्य सरवादिक शर्षे गहनता पंजाब में कम मिजोरम में तो ये भाई पंजाब और मिजोरम इनको तो रटना ही बढ़ेगा आपको ऐसे कोशन पस्चिम मंगाल में किसान चावल की कितनी फसले लेते हैं पस्चम बंगाल जो है उसमें किसान चावल की कितनी फसले लेते हैं तथा उनके क्या नाम है तो यहाँ पे तीन तरह की जो मेन फसले हैं जिने आंस, अमन और बोरो कहा जाता है कितनी तरह की फसले हैं पस्चम बंगाल में तीन तरह की बंगाल पस्चम बंगाल में तीन तरह क भारत में चुवार का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? महाराश्रा अमेरिका रोबस्ता वर लिवेरिका क्या है? ये तीनों कॉफी की किसमों के नाम है विश्व में चावल उत्पादन में भारत का क्या योगदान है? इम्पोर्डन कोशन है आया हुआ है? आपको पता होगा दूसरा इस्तान है 21.71 यानि लगबग 22 परसेंट जो है भारत ठीक है? अब पहले नमबर पे कौन है वर्ल्ड में? क्या चाइना है? पहले नमबर पे या तो जवाब सही होगा या जवाब गलत होगा आपको comment box में comment करना है और आपको बताना है क्या चीन, विश्उ में, चाबल के उतपाधन में, नमबर वन में है या नहीं है? नेट पे सर्च करना, गूगल पे सर्च करना और बताना अच्छे से अगला कोशन है साजा संपत्ति संसाधन क्या है आपको पता है कि साजा संपत्ति संसाधन पर राज्यों का सौमित होता है यानि सरकारों का सौमित होता है ये संसाधन पसुओं के लिए चारा घरेलो उप्योगेतू इंदन लकडी वन उत्पाद उपलब्द कराते हैं यानि कि हम यह बोलेंगे कि यह किसी की निजी संपत्ती नहीं होती है ठीक है यह इस पे क्या होता है समुदाय का अधिगार होता है यानि एक से अधिक लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं भारत के तीनों बिन फसल रितुओं की किनी दो दो विसे इस्ता बतानी है important, most important question of this chapter खरीफ रितु, रभी खरीफ यह रितु जून से सुरू हो जाती है सेप्टेंबर जून से सेप्टेंबर इस रितु में क्या है चावल का पास जूट जूआर बाजरा अब मैंने जैसे आपको बताया था, खरीफ में तीन सब्द होते हैं एक, दो, तीन तो इसकी फसलों में भी जो ज़्यादा तर है उसमें तीन सब्दी है चावल में भी तीन है, कापास में भी तीन है जूट को एक बार छोड़ो, जूआर में भी अगर देखे तो आदा जावारा जूआर में भी तीन है, बाजरा देखे तो बाजरा में भी तीन है अब एक चीज जूट आपको याद रखना है तो जूट आप इस तरीके से याद रखना दो ही है पर एक मातरा लग गई तो यह तीन है हमको क्या करना है दोस्तों मैं आपको यह ट्रिक बता रहा हूँ याद रखने की वरना यह कोई मतलब ऐसा फॉर्मूला नहीं है दूसरा क्या है रभी पे आते हैं रभी जो होती है यह ओक्टोबर से नोवंबर यानि शर्दियों में प्राणम बोती है गेहूं दो शब्दे चना दो शब्दे तोरई तोरई को हम तोरी बोलते हैं आपको बता हो तो तोरी दो शब्दे सरसों इसमें तीन है जो तो आपको यह थोड़ा सा ध्यान रखना है आप जैसे याद रख सकते हो ऐसे रखना क्योंकि जब मैं बढ़ता थो तो मैंने ऐसे खरीफ और रभी को ऐसे याद रखना था खरीफ लिखा उसके सामने तीन-तीन शब्द वाले बस दो-दो-तीन-तीन फसले याद रखने हैं दो फसले चावल का पास खतम यहाँ पर मैंने गहूंचना खतम यह नहीं कि आपको सारा याद रखना है बस यह concept बढ़ता के रखना पेपर में अगर ऐसा कोशन आ जाए तो आप कर दोगे अब आते आगे जायद रितू यह एक अलपकालिक ग्रिश्मकालिन फसल जो रभी की कटाई के बाद जैसे ही रभी की कटाई होती है उसी टाइम पे क्या होता है प्रारम होती है यह इस रितू में तर्बूज, खीरा, सबजी चारे फसलों की किर्शी होती है यानि इस टाइम पे तर्बूज वगएरा उगाए जाते है खीरे बगएर हो गाये जाते हैं इनकी फसले हो ठीक है अगला कोशन है कि फसलों के लिए आदृता यानि नमी जो होती है नमी के परमुक्स रोत के आधार बर भारत की किर्शी को कितने समूँ में बाटा गया है नाम लिखो देखो सिंचित किर्शी और वर्सा पे निरबर किर सिंचित किर्शी क्या होती है यह देखें वर्सा के अलावा जल की कमी को सिचाई के द्वारा पूरा किया जाता है यानि मान लों कहीं पर बारिश नहीं है तो क्या है ट्यूवेल वगरा है या फिर नदिय है या जैसे भी है पाइप की माध्यम से या जिस तरीके से पर यहा परियाप्त आदरता उपलब्द कराना होता है दूसरा पॉइंट देखो फसलों को परियाप्त मातरा में पानी उपलब्द कराकर अधिक्ता मुतपादक्ता प्राप्त कराना योग्य छेत्र यानि कि फसलों को परियाप्त मातरा में पानी उपलब्द कराना इसमें में सिचित विर्षा निर्वर्ड उन परदेशों सीमित है ये नहीं परदेशों सीमित है जहां फिर यहां पर वार्षिक वार्षा शेंटीमेडर में वह्यूंत होती है। होता है कि उपलब्द आदरता की मातरा के आदार पर इसे शुष्क भूमी किर्शी वा आदर भूमी किर्शी में बाढ़ते हैं तो हमको थोड़ा से यह याद रखना था सिंची जहां पर सिचाई किया जाता है और वर्सा निर्बर जो वर्सा बे निर्बर होती है दो शब्द थे बिल्कुल सिंबल सा याद रखना था बस इतना ही काफी है पेपर से पहले हमें थोड़ा थोड़ा याद करना है एक बार पढ़े लेना है बस इतना काफी है अगला कोशन है कि सुस्क भूमी किर्शी या तथा आद्र भूमी किर्शी में क्या आंतर है तीन आंतर लिखो अब देखो यहांपे इस चब्द हैं सुस्क का मतलब होता हिए ड्राई सूखा हुआ आद्र का मतलब होता हिit हिला जैसे कि नमी तो अब इनमें क्या अंतर देखो सुस्क भूमी किर्शी ये किर्शी उन परदेसों में की जाती है जहाँ पर वार्सिक वर्सा 75 सेंटीमीटर से कम होती है जहाँ पर 75 सेंटीमीटर से कम वर्सा होती है तो वहाँ पर होती है सुस्क भूमी वाली किर्शी इन किर्शी छेत्रों में सुस्कता को सहने में सक्षम फसले यानि यहाँ पर ऐसी फसले उगाई जाती है जो सुखे पन को सह सके जैसे कि चना आपको पता होगा मूंग बाजरा गौार ये चीज़ें ये सुखी जगा पर भी उग सकती है कम पानी में आद्रभूमी किर्शी इस किर्शी में वर्सा रितू के अंतरगत वर्सा जल पौदों के आवश्यक्ता से अधिक प्राप्त होती है यानि कि वर्सा की जब रितू आती है तो इसमें वर्सा का जो जल होता है वो पौदों को जरूरत से ज़्यादा प्राप्त होता है इस प्रकार की खेती में क्या है परदे इस बाढ़ और मिर्दा का अपरदन का सामना करते हैं जहां पर जरूस से ज़्यादा पाने होगा वहां बाड़ा आएगी आएगी आते आदृता संरक्षन तता वर्सा जल के ओप योग कोई विदी नहीं अपना ही जाती तो यहां पर कौन सी फसले हैं चावल जूट गन्ना तो फसले आपको याद रखने हैं नेक्स्ट कोशन है अगला कि अंतर इस परष्ट करो बंजर भूमी तथा क्रिशी योग्य व्यर्थ भूमी सुद्ध भूवाई छेत्र एवं सकल बोया गया छेत्र अंतर बताना है हमें और ऐसे कोशन आपको इमें पेपर में काफी आते हैं आ सकते हैं बिलकुल बंजर भूम और किर्शी योग्य व्यर्थ भूमी भी हर कोई जानता होगा बंजर भूमी देखो ये भूमी जो होती है दोस्तों ये किर्शी के अयोग्य होती है यानि बंजर पड़ी है जिसकी value नहीं है खेती नहीं हो सकती जैसे वन उबड़ खाबड जगा भूमी पहाड़ी भूमी या रेगीस्थान ऐसी जगह पर बोहते हैं बंजर बोलते हैं यानि वह खेती के लाइक नहीं है दूसरी जगा दूसरी तरफ देंको किया लिखा हुआ है किर्शी योग्य यानि किर्शी योग्य पर व्यर्थ भूमी यानि कि यह भूमी जो पिछले पांच वर्स हो या उससे अधिक समय तक व्यर्थ पढ़िये इस भूमी को किर्शी तकनीकी के जरिये किर्शी जेत्रय योग्या बनाया जा सकता है यानि कि ये जो योग्या ये मतलब कोई जगा है वहाँ पर जमीन है ठीक है और उस पर फसले भी उगाई जा सकती है लेकिन उस पर फसले उगाई नहीं जा रही पांच वर्स या उससे ज़्यादा समय से व्यर्थ पढ़िये बिकार पढ़िये लेकिन अगर सही तक्नीक का इस्तेमाल करें उसकी जुताई वगरा करें उसपे बाड़ वगरा बनाएं और उसपे खेती करें तो उसपे खेती हो सकती है इसलिए इसको बोलते हैं किर्शी योग ये सेकेंड है देखो सुद्ध भुवाई चेतर और सकल बोया गया चेतर इसमें देखो जोते और बोया गये चेतर में सुद्ध भुवाई चेतर तता सुद्ध चेतर वय भाग शामिल किया जाता है जिसका उपियोग एक से अधिक बार किया गया हो यानि कि मानलो कि कोई ऐसा यह मानलो यह हमारा खेत है इसमें क्या है जोते और बोय गये सुद्ध बुआई छेत्र जोता गया हो और बोया गया हो ऐसे छेत्र में तता शुद्ध छेत्र का वहभाग शामिल किया जाता है जिसका उपियोग एक से अधिक बार मानलो ये इतना हिस्सा है मानलो ये जो मैं डार कर रहा हूँ ये क्या है? यहाँ पे सुद्ध भुआई छेतर है और यहाँ पे खेती की जा चुकी है और इसका उपयोग जो है एक से अधिक बार यानि एक बार दो बार तीन बार याँ फसले हो गई गई है तो इसको सकल बोया छेतर कह सकते हैं अगला कोशन देखो चाय के उत्पादन में भारत के अगरिनी राज्य कौन से है? चाय कहाँ पे है? तो भारत जो है आपको पता है कि चाय के उत्पादन में फर्स्ट नमबर पे है ये विश्व की कुल चाय उत्पादन की लगवग 28% परतिसे चाय जो है भारत से ही जाता है मतलब भारत में ही होता है अगरिनी राज्य अगर बात करें तो आपने असम तो सुना ही होगा चाय के लिए बहुत फैमस है और पश्चिप मंगाल असम याद रखना असम चाय असम हमसा चाय से रुलेटिड है और इसके बाद क्या है कि Чाय के लिए उपियूक भोगोलिक परिस्तित्या कौन सी है तो इसमें क्या है कि पहाडो की तरंगिट ढालो ये ढालो के होता है जैसे मालो पहाड है इस तरीके से है तो इन ढालों पे जहां अच्छी वर्सा होती है जिसमें पानी जडों में ना इकटा हो बलकि प्रवाहित हो जाए चला जाए तो वहाँ पे चाय की खेती होती है ठीक है तो बस यह हो गया कहां पे था असम में पाड़ी के तलहटी चेतरों में जहां पे वर्सा वगेरा अच्छी होती हो तो इस तरीके से यहां पे चाय की खेती होती है अगला कोशन है कि भारत में किर्शी योग्य भूमी जो किर्शी की योग्य भूमी है उसका निमनी करन किस परकार किर्शी की गंबीर समस्याओं में से एक है कि जो भारत में किर्शी योग्य भूमी है उसका निमनी करन निमनी करन का मतलब क्या है उसका इस तर गिरना किस परकार किर्शी की गंबीर समस्या आपको पता है भारत में मानलो ये जगाए ये किर्शी योग ये है और इसमें किर्शी की जाती है लेकिन दीरे दीरे क्या हो रहे है इसका निम्निकरण हो रहा है आपको पता है नहर द्वारा अत्यादिक सिचाई जिसके कारण जो लवन्टा और शारियता होती है वो बढ़ जाती है दूसरा क्या है कि कीट ना सको का प्रियोग पहले क्या होता था गोबर की खाद या केचुवे से बनी खाद या फिर जो प्राकिर्टिक तरीकी से बनी खाद या फिर जुमकेती में जो आग जला के राक से बनी खाद इसका इस्तिमाल करते थे पर आज के टाइम पर क्या है आपको पता है अगर किसी खेत में मानलो दाल उगाई जा रही है हर साल दाल ही दाल उगाई जा रही है चावल उगाई जा रहा है मानलो गहीं तो वहां सिर्फ चावल उगाई जा रहा है अगर एक ही तरह की फसल बार बार उगाई जाएगी तो उससे क्या होगा उससे जो वह तो यहां से आपको यह बहुत ईजी लगाओगा देखो वरतमान परती और पुरातन परती इनमें अंतर बताओं परती का मतलब होता है खाली छोड़ देना कोई जमीन है कुछ नहीं कर रहे हैं खाली छोड़ रंगे तो यहनी वह परती भूमी होगी तो वर्तमान परती भूमी ये वे भूमी है जिस पर एक वर्स या उससे कम समय के लिए खेती नहीं की गई है मानलो लगबग एक साल से खेती नहीं की जारी तो उसे वर्तमान परती भूमी बोलेंगे यह भूमी की उर्वरत्ता को बढ़ाने का एक प्राक्रितिक तरीका है अब आते हम पुरातन परती भूमी ऐसी भूमी जिसे एक साल से ज़्यादा लेकिन पांस साल से कम के लिए खेती ही तू परियोग नहीं किया मान लोग की पांस साल से कम के लिए खेती के लिए प्रयोग नहीं किया तो ऐसी भूमी कौम बोलेंगे पुरा तनी यानि पुरानी परती भूमी अब आते हम अपने अगले कोशन पर यह देखो यह important question है आया भी हुआ है भारत में भूस अंसादनों का महत्व उन लोगों के लिए अधिक है जिनकी आजीवी का किर्ष्टी पर निरबर है यानि कि ऐसे लोगों के लिए इसका महत्व जादा है जिनकी आजीवी का है वो खेती पर ही निरबर है तो जाहिर सी बात है कि भाई जिसकी आज जीवी का ही खेती पे निरभाय रहे तो भूस अंसाथ उनों का महतु भी उनके लिए क्या होगा अधिक होगा दुत्ती और तिर्तियक क्रियाओं की अपेक्षा जो किर्शी होती है इसमें भूमी का महतु जादा होता है भूमी हींता का ग्रामीन छेत्रों में गरीबी का प्रत्यक्शंबंद है यानि कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास जमीन निये खेती करने के लिए तो वो गरीब की केटिगरी महा रहे है और भूमी की गुणवत्ता किर्शी उत्पादन को प्रभावित करती है अन्य कामों को नहीं यानि जो भूमी की क्वालिटी होती है वो किर्शी को ही प्रभावित करेगी अन्य कामों को नहीं एक्जामपर ये खेती के योगे भूमी है इसकी क्वालिटी खराब हो रही है यानि ये खेती के योगे नहीं है लेकिन इस पर और काम तो हो सकते हैं यहां पर उद्योग तो लगाए जा सकते हैं खेल का मैदान बनाया जा सकता है घर बनाया जा सकता है या अन्य काम के लिए तो ठीक है लेकिन खेती के लिए क्या हो जाएगी उसके अगर गुणवत्त जाएगी तो वो खेती के लिए प्रभावित हो जाएगी अगला पॉइंट है कि ग्रामिन खेतरों में भूमी का स्वामित आर्थिक मूले के साथ सामाजिक सम्मान से भी जुड़ा है आपको पता है कि अगर किसी व्यक्ति के पास जादा जमीन है तो उसका सम्मान जादा होता है क्योंकि वो अमीर माना जाता है उसको एसे ही समय सो नेते हैं लोग तो यह भी online में हुए अगला कोशन हाँ है कि छोटी किर्शी जोत और कुर्शी योग्या खरषी योग्या भूमिका निम्नी करन भारती कि रिष्फि दो परमुक समस्या हैं कि क्या है कि यह समस्या है भारती किर्शी की दो एक तो यह समस्या है पहली छोटी किर्शी जोत दूसरी एक किर्शी हो कि भूमी का निम्नी करन क्या है तो आपको पता है कि जनसंख्या जो है बढ़ रही है उसके कारण जो भूमी की जोतों का आकार है जो भूमी हैं वो सिकुर्टी जारी है यानि लोग बढ़ रहे हैं जमीन तो ना बढ़ेगी लोग इतो बढ़ेंगी तो लगबग 60% किसानों की जोतों का आकार यानि जो उनका खेत वगर है उसका आकार तो एक हेक्टेर से भी कम है और अगली पीड़ी के लिए इसके और भी ही था उसके पास यह जमीन थी उसके बाद उसके चार दो बच्चे थे मान लो बाद में क्या हुआ वो उसके दो बच्चों में जमीन बढ़ गई जन संक्या फिर क्या हुआ उनके दो बच्चों के फिर उनके अपने बच्चे थे यानि उनके हिस्सों में बढ़ गई फिर और बच्चे होंगे उनकी एहसें में बढ़ जाएगी तो जमीन जो वो क्या हो जाती है धीरे धीरे वो बड़ा सा टुकडा बट बटके क्या होता जाएगा चोटा होता जाएगा और एक टाइम ऐसा आजाएगा जिस दिन ये समस्या बहुत विकाल समस्या हो जाएगी अगर जन संक्या इसी तरीके से बढ़ती रही तो फिर क्या होगा दोस्तों फिर हमें क्या ध्यान रखना है कि फिर जो छोटे छोटे खेत बचेंगे तो वो किसलिए होगा खेती उसमें फिर निर्वा किर्शी होगी खाली या खतम होता जा रहा है तो ये कीटनाज वगरा ज़्यादा इस्तेमाल किया जाते हैं ज़्यादा पानी भरा रहे या फिर अन्ने कारण हो सकते हैं तो उसके उर्वार्ट तर्शंता जो है वो कम होती जाती है तो ये था अगला कोशन है कि भारती एक रिशी के विकास में हरित करांती की भूमिका बताओ तो हरित करांती की बहुत बड़ी भूमिका है 1960 के दसक में खाद्यान फसलों के उत्वादन में विर्दी करने के लिए ठीक हरित करांती को अपनाए गया था सिचाई के साधन, पैकेज प्रद्धोगी की नाम से यानि की जैसे पंजाब, हरियाना, उत्तरपरदेस, आंदरपरदेस, गुजरात इन में क्या हुआ था बहुत ज़्यादा बड़ोतरी हुई थी खाद्यान में और खासकर बात करें, केहूं की फसल में तो बहुत ज़्यादा बड़ोतरी हुई थी इसे हरित करांती के नाम से हम जानते हैं हरित करांती की निकित विसेजता है इसमें अच्छी क्वालिटी के बीज उपलप्त कराए गया थे सिचाई की सुविधाई उपलप्त कराए गया थे अच्छे उर्वरक इस्तिमाल कराए गया थे कीट ना सक दवाईयां इस्तिमाल कराए गया थे और कुछ मशीनें वगएर उपलप्त कराए गया थे इसी से क्या हुआ उत्पादन जो था बढ़ाया गया यानि खेती अच्छी हुई और फसल अच्छी आई अगला कोशन है कि भारते किरिशी में किरिशी का महतो बताओ अब सोरी भारते अर्थवेश्टा में किरिशी का महतो बताओ तो हमारी अर्थवेश्टा में किरिशी का बहुत महतो है क्योंकि जो भारत है वो एक किर्शी परदान देश है हमारी जो अर्थवेस्ता है वो किर्शी पे याधारित है और आपको पताओगा कि भारत है किर्शी परदान देश है इसलिए भारत है अर्थवेस्ता में किर्शी का बहुत जादा महतु है देश के कुल श्रमिक सकती का 80% जो भाग है वो खेती में ही जाता है और देश के कुल राष्ट्रे उत्वाद में 26% योगदान खेती से मिलता है हमें और किर्शी से कई किर्शी परदान उद्योगों को कच्चामाल मिलता है जैसे कपड़ा उद्योग, जोट उद्योग, चीनी उद्योग किर्शी से ही पसुओं को चारा मिलता है किर्शी से ही भारती अर्तिवेस्ता की आधार सिला ही नहीं बलकि जीवन यापन की भी एक विद्य है किर्शी से ही हम क्या करते हैं अपनी फसलों को दूसरे राज्यों में दूसरे देसों में भी बेज पाते हैं ठीक है तो किर्शी बहुत जादा इंपोर्टेंट है पिछले 50 सालों में किर्शी उत्पादन वर्ट टेक्नलोजी के में उलेगने बढ़ोतरी हुई है इस कतन के पुष्टि करो तो बहुत सही बात है वई कि बहुत सी फसले जैसे चावल गेहूं उत्पादन की पैदावार में बहुत ज़्यादा क्या हुई है विर्धी हुई है दाल जूट के उत बादन में पर्थम चावल के हूँ मुंगफली में इस पर क्या आता है भारत यानि भारत जूट के उत बादन में दाल के उत बादन में तो पहले नमबर प्याता है चावल के हूँ गर्ना मुंगफली के इस्तान पर दूसरे नमबर प्याता है और सिचाई क के प्रसार ने देज में किर्शी का उतबादन चेत्र बढ़ाया आपको पता है अच्छी क्वालिटी के बीज आ गए है अच्छी टेक्नलोजी आ गई है अच्छे कीटना सक आ गए है इससे फायदा हुआ है देज के विबिन चेत्रों में आधुनिक किर्शी यानि अब अलग वीडियो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें तो आप कमेंट करके बता सकते हैं और टाइम कम है तो मैं कोशिस कर रहा हूँ कि आज ही ज़्यादा ज़्यादा वीडियो आपके लिए बना दूँ धन्यूंद्ध